Good morning Vestigians, welcome to Vestige Weekly E-Knowledge Bites session number 51, जिसमें हम आज बात करेंगे डायबिटीज हेल्थ की। अभी रिसेंटली 14 नवंबर को वर्ल्ड डायबिटीज डे था, जिसमें वेस्टीज ने एक रिस्पॉन्सिबल कंपनी होने के नाते बहुत सारे अवेयरनेस कैंपेन किए। उसी को कंटिन्यू करते हुए हम अपना आज का सेशन कर रहे हैं। डायबिटीज एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है। ये कब होती है? जब आपकी बॉडी के अंदर कंसिस्टेंट एक्सट्रीम कैलोरी वेरिएशन हो रहा हो। हम सब जानते हैं कि जब कैलोरी इंटेक आपका ज्यादा होता है कैलोरी एक्सपेंडिचर से, तब आपका वेट गेन होता है, और जब ऐसा कंसिस्टेंटली हो रहा हो एक्सट्रीम लेवल पे, तब आपको डायबिटीज डेवलप होना शुरू हो जाती है। अब डायबिटीज मैनेजमेंट की रिक्वायरमेंट है आपको उसकी अवेयरनेस होना। अवेयरनेस होना बहुत जरूरी है। अगर आपको पता है कि आपका ब्लड शुगर लेवल कैसे और कब बढ़ता है और घटता है, तब आप अपनी डायबिटीज को बेटर मैनेज कर सकते हैं। अपने ब्लड शुगर लेवल को एक रेंज के अंदर रखना चैलेंजिंग हो सकता है एक डायबिटिक पेशेंट के लिए, because ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जिनसे आपका ब्लड शुगर लेवल जो है वो एक्सट्रीम बढ़ सकता है। तो awareness is the key for diabetes management. अब एक डायबिटिक पेशेंट को बहुत सारी फूड रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। हेल्दी ईटिंग जो है वो रिकमेंडेड है एक डायबिटिक पेशेंट के लिए, because बहुत सारे ऐसे फूड आइटम्स हैं जो ड्रास्टिकली शुगर लेवल को बढ़ा सकते हैं। और it's not only the type of food but also how much quantity and the combination of food types you are taking, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ कौन सा फूड आप ले रहे हैं ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आप उसको कैसे मिक्स एंड मैच कर रहे हैं बाकी फूड्स के साथ, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं नीम की। नीम बहुत लॉन्ग टाइम से जो है यूज किया जा रहा है because of its medicinal properties. ये अपनी एंटीसेप्टिक और डिसइंफेक्टेंट प्रॉपर्टीज के कारण बहुत ही प्रचलित है। बहुत पुराने टाइम से ये एक तरीके का natural total first aid tool था फैमिलीज के लिए। अब नीम का डायबिटीज के अंदर भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। नीम डिले करता है या कि प्रिवेंट करता है डायबिटीज के ऑनसेट को, कैसे? By regulating the blood glucose level. ये एक बहुत ही सिग्निफिकेंट पार्ट प्ले करता है ब्लड शुगर लेवल को कम करने में।
इसके बिटर टेस्ट के कारण ये शुगर लेवल्स की ग्रोथ को कम करता है और सपोर्ट करता है डायबिटीज के ट्रीटमेंट में। इसके साथ साथ ये बीटा सेल्स जो हैं उनकी इंसुलिन सेंसिटिविटी को भी इंप्रूव करता है। अगर हम वेस्टीज नीम की डोज की बात करें तो एक कैप्सूल आपको दिन में तीन बार लेना है after meals, and it is very easily available at distributor price of three hundred and thirty five rupees. अब बात करते हैं व्हाइट शुगर की। हम सब जानते हैं कि डायबिटिक पेशेंट के लिए शुगर का सेवन अच्छा नहीं है, और स्पेशली अगर वो व्हाइट शुगर हो, because वो बहुत रैपिडली अब्जॉर्ब होती है, उसके अंदर जो कार्बोहाइड्रेट है, और वो बहुत जल्दी से आपके ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल को बढ़ा देगी, तो वो डायबिटिक पेशेंट के लिए अच्छा नहीं है। तो डायबिटिक पेशेंट के लिए जो व्हाइट शुगर का जो हार्मफुल इफेक्ट है वो बहुत सारी स्टडीज में भी देखा गया है। ऐसा पाया गया है कि जो लोग रेगुलरली ड्रिंक करते हैं शुगर स्वीट एंड बेवरेजेस, उनका 25% हायर रिस्क होता है ऑफ डेवलपिंग टाइप 2 डायबिटीज। तो इस व्हाइट शुगर का एक रिप्लेसमेंट हो सकता है नेचुरल शुगर स्टीविया की फॉर्म में, बिकॉज स्टीविया एक zero calorie plant based sweetener है नेचुरल ओरिजिन का, जो कि आपको मिठास तो देता है लेकिन कैलोरीज नहीं देता। तो डायबिटिक पेशेंट के लिए ये एक बिल्कुल अप्रोप्रिएट शुगर रिप्लेसमेंट है। अब इसको किस किस को लेना चाहिए? वो सभी लोग जो डायबिटीज से ग्रसित हैं या फिर कैलोरी कॉन्शियस हैं या फिर वेट लॉस की तरफ देख रहे हैं, बिकॉज इन सारी कंडीशंस के अंदर कैलोरीज का मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है और स्टीविया आपको मिठास देता है लेकिन कैलोरीज नहीं देता, तो ये उन सब लोगों के लिए बहुत ही अच्छी चीज है। आपको इसको लेना कैसे है? आप इसको अपनी नॉर्मल टी, कॉफी, मिल्क या किसी भी ड्रिंक के अंदर जिसमें आप मिठास चाहते हैं उसको आप उसके अंदर इसे आप ऐड कर सकते हैं। It is easily available at all our branches, DLCP, mini DLCPs and online at distributor price of 140 rupees. तो हमें उम्मीद है आज हमने ये जो बात करी वेस्टीज नीम और वेस्टीज स्टीविया के लिए डायबिटीज मैनेजमेंट को, ये आप ज्यादा से ज्यादा तक लोगों तक पहुंचाएंगे। हर घर स्वस्थ with Vestige. Thank you so much. Wish you wealth.